हाय फ्रेंड, आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं दूध और पान की पत्ती से बनी ऐसी नई और ज़बरदस्त रेसिपी जिसे आज से पहले बनाना तो दूर आपने सोचा भी नहीं होगा और जिसे भी ये सर्व करेंगे सभी लोग आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए 250 ग्राम हमने शक्कर लिए हैं और चार हरी इलायची। इसे हमने एक मिक्सर के जार में डाला है और इसे हमें बारीक पीस लेना है। यहाँ पर हमने आठ पान के पत्ती लिए थे जिसमें हमने दो रखा है साइड में, उसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। और छः पान के पत्ती से हमने ये डंठल को निकाल लेना है और इसे भी हमने एक छोटा सा मिक्सी के जार में हमने डाला है। और यहाँ पर देखिए हमने दो चम्मच सौंफ को हमने धो करके अच्छी तरह से एक घंटा पहले पानी में भिगा दिए थे, तो वो पानी के साथ ही ये सौंफ ये मिक्सर के जार में हम डाल देंगे। ये है गुलकंद 50 ग्राम, जो इजी से आपको किराने के स्टोर में या पान वाला के पास या मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। अगर ये नहीं है तो इसके जगह पर क्या डाल सकते हैं वो मैं बाद में बताऊंगी। सबसे पहले मैं इसमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ। तो मैं यहाँ पर काजू और बादाम डाल रही हूँ, आप पिस्ता वगैरह का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे हमें पीस लेना है। तो देख लीजिए यहाँ पर जिस तरह से आप हरी वाली चटनी बनाते हैं ना, वैसे ही इसे हमने पीस लिया है। और इसे अब हम छान लेंगे। आप चाहे तो कपड़ा से भी छान सकते हैं। और इसे छानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि सौंफ के कुछ कन वगैरह रह जाते हैं बारीक बारीक और पान के रेसे वगैरह, तो छान लीजिएगा तो ये निकल जाएगा। हमको एकदम स्मूथ सा ये चाहिए कंसिस्टेंसी इसकी। तो चलिए इसे हम साइड में रखते हैं। और ये जो हमारा देखिए जो मिक्सचर हमने बनाया है, इसका कितना खूबसूरत सा एकदम गाढ़ा गाढ़ा टेक्सचर आया है और इससे बहुत ही ज़बरदस्त सी खुशबू आ रही है। और यहाँ पर हमने दूध लिए हैं, तो ये दो गिलास ठंडा दूध है और इसमें हम दो बड़े चम्मच ये जो हमने मिक्सचर बनाया है पान का वो इसमें हम डाल देंगे। इसका कलर जो है थोड़ा सा लूज हो जाता है ड्राई फ्रूट्स डालने की वजह से, तो इसमें हमने एक बूंद डाल दिया है हरा फूड कलर, जो खाने वाला कलर होता है वो। और इसमें हम डालेंगे दो गिलास दूध में हम चार बड़े चम्मच पीसी हुई शक्कर जो हमने पीसी थे वो हम ऐड करेंगे और इसे हम मिक्स करेंगे। और अगर आपके पास गुलकंद ना हो तो इसके जगह पर आप ये सूखे गुलाब की पत्ती का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इसमें आपको दो चम्मच शक्कर के जगह पर तीन से चार चम्मच शक्कर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो इसका टेक्सचर देख लीजिए कितना गाढ़ा है और इसका टेस्ट तो औसम है। आज से पहले आपने जितना भी मिल्क शेक और ड्रिंक बनाया है, शरबत बनाया है, सब पर ये शरबत भारी है और प्लस ये हेल्दी है, जिसमें हमने जो इंग्रेडिएंट डाले हैं सब फ़ायदेमंद है। तो रेसिपी को लाइक किए बगैर मत जाइएगा और चैनल पर नए हैं तो नई नई रेसिपी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।